Hello and welcome to homemade happiness with Manisha. आज हम बनाएंगे बच्चों और बड़ों सबका फेवरेट Cheese Balls, लेकिन ये रेगुलर आलू और cheese वाले बॉल्स नहीं हैं, ये है cheesy bombs, क्योंकि इसको खाते ही मुंह में स्वाद का ऐसा धमाका होगा कि आप एक खाकर अपने आप को रोक नहीं पाएंगे। recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए बनाते हैं ये स्पाइसी cheesy bombs. तो सबसे पहले मैं ले रही हूँ तीन चौथाई कप के जितना आलू, जिसको मैंने बॉईल करके मैश कर लिया है। आप आधा कप तक भी ले सकते हैं। अब इसमें थोड़े से कलर्स और फ्लेवर को ऐड करने के लिए मैंने डाला है एक बड़ा चम्मच पीली वाली शिमला मिर्च, एक बड़ा चम्मच डाला है लाल वाली शिमला मिर्च और फिर साथ ही में एक बड़ा चम्मच हरी वाली शिमला मिर्च भी डाल दी है। दो बड़े चम्मच मैंने कॉर्न डाले हैं, इसको भी मैंने हल्का सा क्रश कर लिया है। आप चाहें तो फ्रोज़न या फिर बॉयल्ड कॉर्न कुछ भी ले सकते हैं। अब मैं इसमें दो बड़ा चम्मच डाल रही हूँ हरी मिर्च, जिसको मैंने छोटा-छोटा कट कर लिया था। मैंने यह अचार वाली जो मोटी हरी मिर्च आती है ना, वो डाल लिया है इसमें। आपके पास अगर हैलोपेनो पेपर्स हैं तो आप वो डाल लें, बहुत ही अच्छा सा इसका टेस्ट आएगा। और अगर वो भी नहीं है तो आप इसमें जो हमारी हरी मिर्च होती है ना रेगुलर वाली, बस उसको छोटे-छोटे पीसेस में कट करके डाल लें। इसी से हमारे Cheese Balls एकदम हॉट और बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कली लहसुन की, जिसको मैंने कद्दूकस करके डाल दिया है। आधा छोटा चम्मच डाला है नमक, नमक बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। एक छोटा चम्मच डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स हम एकदम फटाफट से घर में ही बनाएंगे। मैंने इसके लिए थोड़ी सी सूखी हुई लाल मिर्च ले ली है और उसको पल्स मोड पे बस एक या दो बार हम मिक्सी में चलाएंगे और ये लीजिए हमारे रेड चिली फ्लेक्स मिनटों में तैयार हो गए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच ओरिगेनो सीजनिंग और थोड़े से मैंने ओरिगेनो के फ्लेक्स भी डाल दिए हैं। एक चौथाई छोटा चम्मच डाल रही हूँ काली मिर्च का पाउडर। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप प्रोसेस cheese. ये मेरा होममेड cheese है, recipe मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। चाहे तो जो मार्केट में cheese क्यूब्स आते हैं ना, उनको भी कद्दूकस करके डाल सकते हैं। वजन में ये करीब पचास ग्राम है। इससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा हमारे Cheese Balls में। और जो हमने स्पाइसेस वगैरह डाले हैं ना, जितने मसाले, वो बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर देंगे इसमें। और आप हरी मिर्च ज़रूर से इसमें डालें, क्योंकि हल्की सी हरी मिर्च से ना बहुत ही अच्छा सा किक आता है, बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा इसमें। Cheese और ग्रीन चिली का बहुत ही अच्छा सा कॉम्बिनेशन होगा। हाँ, अगर छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और फिर अब मैं सारी चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स कर रही हूँ। अभी एक और चीज़ डालनी है हमें इसमें, लेकिन मैंने इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप मोज़रेला cheese. ये मैंने एकदम फ्रोज़न cheese लिया है, जो डायस cheese आता है ना मार्केट में, वो है ये। Cheese को हमें फ्रोज़न ही लेना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने इसको एंड में डाला है, ताकि सब चीज़ों को जब हम मिक्स करें तो cheese हमारा मेल्ट ना हो। तो अब हल्के हाथ से इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये हमारा मिक्सचर बन के रेडी हो गया है। बस हमने इसमें आलू ना बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लिया है, आलू बस मैंने इतना ही लिया है कि वो हमारा बाइंडिंग का काम करे, तभी बहुत ही अच्छा सा cheese और सारे जो स्पाइसेस हैं ना उसका फ्लेवर आएगा।
छोटी छोटी सी बॉल्स बनाई है मैंने, बहुत ज़्यादा बड़ी साइज़ ना बनाए, क्योंकि जब हम इसे स्लरी में डिप करेंगे और ब्रेड क्रम्ब से कोट करेंगे तो साइज़ बड़ी हो जाएगी। अब ये इतने सारे मिक्सचर में हमारे थर्टी टू बॉल्स बन के रेडी हो गए हैं। अब स्लरी बनाने के लिए मैंने एक चौथाई कप लिया है कॉर्नफ्लावर, एक चौथाई कप ले रही हूँ मैदा, आधा छोटा चम्मच डाला है नमक और फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैं इसका एक घोल बना लूँगी। हमें घोल को बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है, हमें इसे पतला ही रखना है, क्योंकि हम इसमें फिर डबल कोटिंग करेंगे तो फिर घोल पतला होगा तभी अच्छा रहेगा। तो घोल की कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, ये देखिए ऐसा एकदम फ्री फ्लोइंग सा। मैंने इसमें थोड़ा सा डाल दिया है रेड चिली पाउडर अच्छे कलर के लिए और ये हमारी स्लरी बन के रेडी हो गई है। अब हम ब्रेड क्रम्स को भी थोड़ा सा सीजन कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये थोड़े से ब्रेड क्रम्स ले लिए हैं और इनको भी फ्लेवरफुल बनाने के लिए आधा छोटा चम्मच डाल रही हूँ रेड चिली फ्लेक्स और आधा छोटा चम्मच डाल रही हूँ ओरेगेनो फ्लेक्स। वैसे ये ऑप्शनल है, आप स्किप भी कर सकते हैं। सारी चीज़ों को असेंबल करते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी में थोड़ा सा मैदा ले लिया है। इसमें हम जो हमारी बॉल्स है ना उसको डाल के थोड़ा सा रोल कर लेंगे। तो ये हल्का सा इसमें ना सूखा मैदा कोट हो जाएगा, तो इससे हमारे जो चीज़ बॉल्स हैं वो काफ़ी क्रिस्पी बनेंगे। अब ये जो हमने स्लरी बनाई थी उसमें मैंने इसको डिप किया है। ऐसे साइड में लगा के हम एक्सेस स्लरी को निकाल देंगे और फिर हम इसे डालेंगे हमारे ब्रेड क्रम्स में। और ब्रेड क्रम्स में भी एकदम सूखे हाथों से इसको हम ऐसे रोल कर लेंगे। अब मैं इसको डबल कोट कर रही हूँ ताकि जो हमारी चीज़ है ना वो बर्स्ट होके बाहर ना निकले, अच्छी सी कवरिंग आ जाए इसके ऊपर। तो मैं वापस से इसको स्लरी में डाल रही हूँ और फिर से हम एक बार इसको ब्रेड क्रम्स में डाल के वैसे ही रोल कर लेंगे। बस ये ध्यान रखिए कि हाथों को गीला ना करें, बहुत ज़्यादा मैसी हो जाता है उसकी वजह से। तो एक स्पून की हेल्प से इसको स्लरी में डालें और फिर सूखे हाथों से इसको ऐसे ब्रेड क्रम्स में रोल कर लें। तो इसी तरीके से सारे बॉल्स को हम बना के रेडी कर लेंगे। आप साइज़ देख सकते हैं थोड़ा सा बड़ा हो गया है। इसी तरीके से मैं बाकी के सारे बॉल्स को बना के रेडी कर लूँगी और आप चाहें तो इसको फ्रीज़ भी कर सकते हैं। सारे बॉल्स को बना के रेडी कर लें और उसके बाद फिर किसी भी एयर टाइट कंटेनर में आप इसको फ्रीज़ करके रख सकते हैं और जब भी ज़रूरत हो आप इसे फ्राई कर लें। आपको आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक बटन को ज़रूर हिट करें और मुझे सपोर्ट करें। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ना बहुत अच्छा लगता है, तो प्लीज़ वीडियो के बाद एक छोटा सा कमेंट ज़रूर लिखें। तो मैंने बॉल्स को बना के रेडी कर लिया है। अब मैं इसको फ्रीज़र में रख रही हूँ कम से कम आधे घंटे के लिए, ताकि जो हमारे हाथों की गर्मी से चीज़ जो मेल्ट हुआ था ना वो वापस से फ्रीज़ हो जाए। नहीं तो जब हम फ्राई करेंगे ना तो चीज़ हमारा ऊज़ आउट हो सकता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको आराम से फ्रीज़र में रख दें। और ये जो थोड़े से बॉल्स हैं ना ये मैंने कोट नहीं किए हैं, इनको मैं दूसरी रेसिपी में यूज़ करने वाली हूँ और वो मैं जल्दी ही आपके साथ शेयर करूँगी। तो मैंने तेल को यहाँ पे एकदम गर्म कर लिया है अच्छे से। मीडियम टू हाई होना चाहिए तेल हमारा, बहुत ज़्यादा ठंडा ना हो तेल, ये ध्यान रखना है, नहीं तो हमारे जो बॉल्स हैं ना वो फ्राई होने के पहले ही हमारा चीज़ मेल्ट हो जाएगा और बाहर निकलने लग जाएगा।
इसको फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तीन से चार मिनट में ही ये हमारे जो चीज़ बॉल्स हैं वो रेडी हो जाएंगे। ये देखिए जैसे ही गोल्डन कलर आएगा बस हम इसे निकाल लेंगे। और ये देखिए हल्का सा चीज़ भी ऊज़ आउट होने लग गया है, तो बस यही टाइम है कि हम इसे निकाल लें। और जब हम ब्रेड क्रम्स का कोई भी स्नैक बनाते हैं ना तो ऑयल में इसके पार्टिकल्स निकल जाते हैं, तो एक छन्नी की हेल्प से मैंने इसको क्लीन कर लिया है। ये बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो जब हम सेकेंड बैच को फ्राई करेंगे ना तो वो उसमें चिपक जाते हैं, बहुत ही अनटाइडी से लगते हैं। तो बस हम इसको दूसरे बैच को भी वैसे ही गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे सारे चीज़ी बॉल्स बन के रेडी हो गए हैं। बाहर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से बहुत ही चीज़ी और एकदम फ्लेवर से भरे हुए, बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। और हमने इसमें जो चीज़ है ना वो ग्रेट करके डाला है ना, इसलिए वो बहुत ही इवनली डिस्ट्रीब्यूट हुआ है। नहीं तो जब अगर हम सेंटर में फिल कर देते हैं ना तो वो बस बीच बीच में ही उसका टेस्ट आता है। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, एकदम टेम्पटिंग है, बहुत ही मज़ेदार है। आप कोई सा भी बॉल तोड़ के देख लेंगे, एकदम मज़ेदार। और सच में इसका नाम है बॉम्ब, तो ये फ्लेवर्स का बॉम्ब ही है। आप एक बार रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं कि आपको ये कैसी लगी। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye.